जहाँ पूरे देश में एक और छापेमारी और पूछताछ का दौर चल रहा है, वहीं दूसरी ओर कोर्ट ने भी कई मामलों में सुनवाई तेज कर दी है। दरअसल चर्चित संवासिनी कांड मामले में कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला Varanasi के एमपी-एमएलए कोर्ट में पेश होने के लिए पहुँचे। उन्होंने कोर्ट में डिस्चार्ज प्रार्थना पत्र दाखिल किया। प्रार्थना पत्र पर सुरजेवाला ने खुद ही अपना पक्ष रखा और खुद को आरोप से मुक्त करने के लिए कोर्ट में गुहार लगाई। दरअसल मामला 22 साल पहले Varanasi के कमिश्नर कार्यालय और न्यायालय में प्रदर्शन और तोड़फोड़ करने से जुड़ा है। आरोप है कि उस समय युवा कांग्रेस के ऑल इंडिया अध्यक्ष रहे रणदीप सिंह सुरजेवाला, कांग्रेस नेता एसपी गोस्वामी, अशोक मिश्र, विजय शंकर पांडे के नेतृत्व में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने कमिश्नर कार्यालय पर तोड़फोड़ और पथराव किया था, जिसके बाद पुलिस ने मौके से रणदीप सिंह सुरजेवाला, एसपी गोस्वामी समेत कई और लोगों को गिरफ्तार किया था। पेशी के बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए सुरजेवाला ने कहा कि एक बोगस मुकदमे में जानबूझकर बीजेपी फंसा रही है।
में एक आंदोलन किया था बच्चों की फीस हाइक के खिलाफ, जब 300% भाजपा ने फीस बढ़ा दी थी। एमबीए तक की फीस तीस हज़ार से बढ़ाकर बहत्तर हज़ार रुपया कर दी थी। संवासिनी कांड जो हुआ वो सब उसके जानकार थे। बुनकरों के ऊपर जो अत्याचार हो रहा था भाजपा शासन में, उन स, इन सब बातों के खिलाफ एक आंदोलन किया। 22 साल के बाद भारतीय जनता पार्टी ने उस मुकदमे को रिवाइव करके एमपी-एमएलए कोर्ट पे लगा दिया है। मुकदमा बोगस है, हम ये अदालत में साबित करेंगे। हमारा अदालत की न्यायिक प्रक्रिया में संपूर्ण विश्वास है।
वहीं दूसरी ओर कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव को लेकर सुरजेवाला ने पत्रकारों से कहा कि आप लोग कभी बीजेपी के अध्यक्ष के चयन पर भी सवाल किया करिए। बहरहाल मैं मीडिया की पीड़ा समझता हूं, आप लोग ऐसे सवाल करेंगे तो आप पर मुकदमे होंगे और आप जेल में डाल दिए जाएँगे।
कि ये चुनावी प्रक्रिया केवल कांग्रेस में संभव है। अमित शाह को किसने वोट डाला था जब वो अध्यक्ष बने भाजपा के? जेपी नड्डा जी को किसने वोट डाला था? क्या भारतीय जनता पार्टी में आरएसएस में कभी चुनाव हुआ है? किसी ने उनकी वोट डाली है? दुर्भाग्य से मीडिया के साथी कभी भाजपा से ये सवाल नहीं पूछते और मैं आपका की पीड़ा समझता हूं, क्योंकि आपको जेल में डाल दिया जाएगा, आप पर मुकदमा दर्ज हो जाएगा मेरी तरह, और उसके बाद आप मुकदमा भुगतेंगे या पत्रकारिता करेंगे। कांग्रेस से सवाल पूछिए, क्योंकि हम देश की आज़ादी की पार्टी हैं और देश के भविष्य और वर्तमान की भी। बात बड़ी सीधी है।
जहाँ एक और कोर्ट ने सुरजेवाला की पेशी के बाद अगली सुनवाई 31 को निर्धारित की है, वहीं इस दौरान वो केंद्र और राज्य सरकार पर हमला बोलते हुए देखे गए, जहाँ उन्होंने कई आरोप लगाते हुए सरकार को दोषी ठहराया। Punjab Kesari टीवी के लिए Varanasi से विपिन मिश्रा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।